चीन और अमेरिका के बीश तनाव जो है वो चरम पर पहुँच गया है हर दिन हालात बिगड़ते जा रहे हैं इन दोनों मुलकों में कब जंग के शोले भड़क जाएं ये कहा नहीं जा सकता है चीन और अमेरिका किसी भी वक्त सिर्फ खुद को ही नहीं बलकि पूरे दुनिया को जंग की भीश राग में जोग सकते हैं और इन हालात में ट्रम की ओपरेशन डबलू 762 की डिटेल सामने आई है इसने सभी को चौका कर रख दिया है बताये जा रहा है कि ओपरेशन सिर्फ चीन ही नहीं बलकि उसके दोस रूस के लिए भी चिंता का सबब है क्योंकि ओपरेशन एक ऐसे हत्यार से जुड़ा है जिसके बारे में ट्रम्प ने खुद दुनिया को बताया डंके की चोट पर कहा कि इस हत्यार के बारे में ना तो पुतिन और ना ही जिन पिंग किसी ने कभी भी सुना नहीं होगा आखर क्या है ट्रम्प का ओपरेशन W762 और वो कौन सा हत्यार है जो अमेरिका ने तयार किया लेकिन अब ही तक दुनिया बेखबर है आपको दिखाते हैं सुपर एक्स्क्लूजिव रिपॉर्ट ठीक ऐसा ही विद्वन सक धमाका होगा ठीक ऐसे भीश्वर तबाही होगी क्योंकि तीसरे विश्विवत की आहट की बीच सुपर पावर अमेरिका ने सबसे घातक, सबसे मारक, टॉप सीक्रेट हत्यार रेडी कर लिया है जिससे चीन के होश उड़े हुए है, रूस भी टेंशन में है अमेरिका के हर दुश्मन के दिल में दहशत दोड़ रही है क्योंकि डॉनल्ड टरम्प के आटमी वार रूम में एक सीक्रेट वेपन एक्टिवेट हो गया है टरम्प ने वो हत्यार बना लिया जो सिर्फ अमेरिका के पास है टरम्प के वो सीक्रेट हत्यार जिसके बारे में जिन पिंग नहीं जानते एक ऐसा विद्ध्वन्सल वेपन जिसके बारे में पुतिन ने भी नहीं सुना आकर क्या है डॉनल्ड ट्रॉम का ओपरेशन डबलू सेवन सिक्स टू दुनिया युद्ध मोड में है तनाव हर देश में है कभी भी कुछ भी मुमकिन है कभ वर्ड वार्ट ट्री के शोले भड़क जाएं कोई नहीं जानता ऐसे में ट्रॉम का ओपरेशन डबलू सेवन सिक्स टू एक्टिवेट होना ढ़राने वाला है क्योंकि अगर ये युद्ध की आश्रंका हकीकत में तबदील हो गई तो अमेरिका का सीक्रेट कुछ युद तबाही मचा सकता है अखिर ट्रॉम का ओपरेशन डबलू सेवन सिक्स टूप क्या बला है अखिर अमेरिका ने ऐसा कौन सा सीक्रेट वेपन टीवेट कर दिया है जह सिवारी में कहा जा रहा है कि ट्रॉम कभी भी वर्ल्ड वार का बटन दबा सकते हैं और ये आशंका युँ ही नहीं जताई जा रही है सिर्फ कही सुनी बातों के आधार पर ये नहीं कहा जा रहा है बल्कि पूरे सबूतों के आधार पर ये दावा किया जा रहा है सीक्रिट वेपन के बारे में खुद अमेरिका के राश्टपती डोनलर्ड टरम्प ने खुलासा किया है टरम्प ने खुलम खुला कहा है कि इस सीक्रिट वेपन को किसी ने देखने की बात सो दूर है आज तक सुना भी न होगा जिस सरीके से अमेरिका और चीन के बीच में रिष्टे बिगड़ते जा रहे हैं ऐसे में ट्रम्प का ये खुलासा बहुत माइने रखता है यू मान लीजिये कि युद्ध की पठकता लिखी जा रही है ये वो किताब है जिसके पन्नों में दुनिया का सबसे सीक्रेट वैपन बनाने का ट्रम्प का दावा दर्च है रेज नाम किये किताब अमेरिका के खोजी पत्रकार बाब वुड़वर्ट की है ये किताब ट्रम्प के 18 इंटर्व्यू पर आधारित है जो ट्रम्प ने वुड़वर्ट को दिसंबर 2019 से जुलाई 2020 के बीच दिये और उन तमाम इंटर्व्यू में से एक में पाँच दिसंबर 2019 को ट्रम्प ने वुड़वर्ट को अमेरिका के रहसे मई और फिर ध्वंसक हथियार के बारे में बताया सुना अपने ट्रम्प ने क्या कहा उन्होंने ऐसा न्यूक्लियर वैपन बना लिया है जिसके बारे में जिन पिंग भी नहीं जानते एक ऐसा सीक्रेट वैपन सिस्टम जिसके बारे में पुतिन को भी कुछ नहीं पता ऐसा हथियार जो आज से पहले अमेरिका के पास नहीं था लेकिन अब है लेकिन सवाल ये है क्या आखिर वो रहे समय हथियार क्या चीज़ है क्या उसकी रफतार उसकी मार और उसकी ताकत का कोई सानी नहीं है क्या उसकी जट से दुनिया का कोई कोना नहीं बच सकता है चाहे धरती हो आसमान हो या समंदर टार्गिट कहीं भी हो कितने भी दूर हो क्या महज कुछ मिंटों में उसका काम तमाम हो जाएगा ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि ट्रंप ने सीक्रेट न्यूक्लियर वेपन होने का दम तो भर लिया है लेकिन ये वेपन कितना घातक है कितना विध्धनसक है इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया है लेकिन ट्रंप को जानने वाले और अमेरिका की डिफेंस अक्टिविटी पर नजर रखने वाले एक्सपर्ट का अनुमान है कि ट्रंप ने जिस हत्यार को बनाने का दावा किया है वो वाकई में बन चुका है जानकारों की मताबिक ट्रंप का इस तरह एक सीक्रिट वैपन के बारे में जिक्र करना और वो भी तब जब एक तरफ वो चीन को सबख सिखाने के लिए उससे बदला लेने के लिए बेकरार बैठे हैं और दूसरी और राश्पती पत के लिए चुनाफ इस लिहाँ से ये किताब आना और उसमें ये खुलासे होना ये सारी चीजें किसी बड़े कदम की प्रिश्ट भूमी तैयार करने वाली है और उस बड़े कदम में ट्रंप का वो हत्यार बहुत अहम होगा जिसकी तकनीक के बारे में ना चीन ने कभी सुना है और ना ही रूस ने क्यूंकि ये तकनीकी का यूग है सारे हाइटेक हत्यार तकनीक पर निर्भर है और ये तकनीक ही है जो अमेरिका को सुपर पावर बनाती है और उसी तकनीक का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका ने एक नाया और घातक नुकलियर वार हेड तयार किया है जिसका नाम है W762 इसे लोग इल्ट नुकलियर बम कहा जाता है साधारन शब्दों में कहें तो छोटा परमाणू बम इसमें एक्स्प्लोजिव चेंड वियक्शन नहीं होता इसलिए इससे किसी खास और छोटे अलाके को निशाना बनाया जा सकता है इसका वजन पांच किलो टन होता है जो हिरोशिमा पर गिराए कए लिटिल बॉई परमाणू बम से एक तिहाई कम है इसका मतलब यह हुआ कि इससे एक खास जगह को ही टार्गेट करके सिर्फ वहीं पर तबाही मचाई जा सकती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि इसके इस्तेमाल से परमाणू बिभीशकार नहीं जिलनी होगी तबाही होगी और जरूर होगी और तबाही का यह सामान अमेरिका के टैक्सिस में तयार होगा यह वही सीक्रेट प्लांट है जहाँ W762 नुकलियर बं बनाय जाते हैं जिसका नाम है पैंटेक्स प्लांट जहाँ पर यह बं बनाने का काम 2018 में शुरू हुआ यह प्राजेक्ट इतना सीक्रेट था कि ट्रम्प और आर्मी के चुनिंदा लोगों के लावा किसी को भनक नहीं थी कि यहां असल में हो क्या रहा है टेक्सिस के पैंटेक्स प्लांट में 2018 में 90 किलोटन के W76 परमाणू बं को मौडिफाई करने का काम शुरू हुआ था और 2019 में इस प्रोग्राम में काम्याभी मिलने के बाद 5 किलोटन के W762 परमाणू बं का प्रोडक्शन शुरू हो गया एक अनुमान के मताबिक अमेरिका ने करीब 50 ऐसे बं तैयार कर लिये हैं और इसी साल फरवरी में लो इल्ट नुकलियर बं डबलू 762 को अमेरिकी सबमारीन यू एसस चेनेसी पर तैनात मिसाईलों में लगाए किया ट्रम्प की तैयारी अब इस बं को और बड़ी संख्या में बना करके अपनी तमाम मिसाईलों पर लगाने और टैक्टिकल नुकलियर विपन की रेस में एडवांटेज हासिल करने की है मतलब यह है कि डबलू 762 को डॉनल्ड ट्रम्प जल्द से जल्द अमेरिका के जंगी जहाज और साथी फाइटर जेट्स की मिसाईलों पर लगा देखना चाहते हैं बताया जा रहा है कि अमेरिकी साइंटेस्ट ऐसे बमों से अपनी कई नुकलियर मिसाईलों को लैस करने में जुट गए हैं और यह प्लानिंग अमेरिका के प्रमास्तर कही जाने वाली सुपर डूपर मिसाईलों के लिए भी है जो पलक छपकते ही अपने टार्गेट को ध्वस्त कर देंगी जिसे ना रेडार पकड़ सकेगा ना ही दुनिया खा कोई एर डिफेंस सिस्टम तभा कर सकेगा कॉमन हाइपरसोनिक ग्लाइट बॉड़ी ये वही मिसाईल है जो अपने गती, शमता और टार्गेट को तभा करने के लिए जानी जाए की जिसका मुकाबला ना रूस कर सकेगा ना चीए अमेरिका की सुपर डुपर मिसाईल आफास की रफ्तार से पांच गुना तेजी से उडान भरेगी 6174 किलोमीटर प्रती घंटी की रफ्तार से उड़कर टार्गेट को हिट करेगी और उसे दिन या रात कभी भी लांच किया जा सकेगा लांचिंग के बाद ये मिसाईल प्रत्वी की कख्षा से बाहर जाएगी टार्गेट पर निशाना साधेगी और तबाही मचा देगी अमेरिका की ये तमाम जंगी तायारिया इन तिनो चीन के साथ चरम पर पहुँच चुके उसके तनाव को देखते हुए बहुत घातक मानी जा रही है क्योंकि इनकी बदालत प्रेज़ड़न ट्रमप अकेले दम पर चीन के चीथड़ उड़ाने की ताकत रखते है जिस दिन उनका दिमाग गरम हुआ उस दिन से जिनपिंग की दुनिया दहल जाएगी और जिनपिंग को भी इस बात का अच्छी तरह से एहसास है कि वो दिन जल्द आने की पूरी संभावना है लिहासा अमेरिका को काउंचर करने के लिए जिनपिंग के साइंटिस्ट भी नए नए हत्यार इज़ात करने में जुटे हैं ताकि बीजिंग में अमेरिकी बारूत को बरसने से रोका जा सके और जंग का ऐसा ही गेम चेंजर माना जाता है स्ट्रेल्थ बंबर्स को दावा किया जा रहा है कि चीन के साइंटिस्ट ने शियान H-20 नाम का सुपर सॉनिक स्ट्रेल्थ बंबर्स बना लिया है जो इसी साल के अंद तक चाइनीज एर फोर्स को मिल जाए का बताया जा रहा है कि रिटार के पकड़ में नहीं आने वाला शियान H-20 बंबर्स हाइपर सॉनिक मिसालों से भी लैस होगा और 8500 किलोमिटर की रेंज में ये कहीं पर भी आटम बंब गिरा सकता है चीन को सुपरसॉनिक स्टिल्थ बंबर बनाने की जरूरत आखर क्यों पड़ी अब ये समझे उसके पीछे है अमेरिका का डड़ उसके सुपरसॉनिक स्टिल्थ बंबर B-21 का खौफ क्योंकि मशूर हत्यार निर्माता कंपनी नौर्थ रॉप गुरुमान प्रोजेक्ट की आखरी दौर को पार कर चुकी है LRSB प्रोग्राम का मतलब है Long Range Strike Bomber प्रोग्राम बहुत जल्द अमेरिका अपने इस ब्रंभास्त की जलग दिखा सकता है जो किसी भी महादूइप में बंब वर्शा कर सकता है और एक्सपर्ट्स का मानना है कि इसके आगे चीन कशियान H-20 कहीं नहीं टिक पाएगा अमेरिका 2014 से तुन्या का सबसे खतरनाग सुपरसॉनिक स्टेल्थ बंबर बनाने में जुटा है और अब उसकी महनत को आखरी मुकाम मिलने वाला है खुल मिलाकर बात ये है कि चीन जैसे माने का अमेरिका अब उसे वैसे मनवाने का मनसूबा बांद चुका है ड्राइगन के खिलाफ सुपर पावर अमेरिका और दुनिया के बागी मुलकों ने जो तैयारियां कर रखी है उसने चीन की धुक्तुकी और बढ़ा दी है इसलिए मकारी और फरेब के लिए को क्या चीन डरा है, सहमा है और बॉकलाया भी है और उसी बॉकलाहट में वो भी पलेटवार के तैयारियों में मश्गूल है ये जानते हुए भी कि जरा सी हिमाकाद जिनपिंग की ताना शाह सल्तनत को भस्म करके रख देगी ब्योरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारतवर्श